नमस्कार, यो पॉड्कास्ट दुई भागमा प्रसारी तुनेशा, आज पहलो भागमा कॉंग्रेस संसदिये दलको नेता को चुनाव को विश्य फ्रस्तु तुनेशा, रो दोसरो भागमा आगामी सरकार गठन बारे चर्चावनेशा, यो पॉड्कास्ट लाई त्यसको समग्रता मालीना, रो आफुलाई रुचिकर लागेका अंसहरु सुनेर मात्रा अनाविशक खुशी हुना, वा रुवाबासी नगर्न अनुरोच्छा, दसकोई देखी मेरे वड़ा प्रिये वाक्येशा, मा अफना भावना लेखाई वा बोलाई को समग्रता को निम्ती मातरा जिम्मेवार चु, कसे को आंसिक भुजाई का निम्ती हुए ना, एक राजनेतिक पार्टी को रुपमा नेपाली कॉंग्रेस को स्थान सर्वादिक महत्तपोर्ण चा, 2007 साल देखी, आज समा आई पुगता कुनिपणी महत्तपोर्ण राजनेतिक परिवर्त नेपाल में इसतो भहे को चाई न, जस्मा यो पार्टी को भुमी का केंद्रिये रहे को नहोस। 2007 साल, 2007 साल, 2014 साल, 2010 62 साई वह सम्मिधान को खोष्णा का निर्णाक छाण, हमेशा नेपाली कॉंग्रेस को भुमी का निर्णाक न रहेको चाँ, के नेपाली कॉंग्रेस ले न चाहे को भाई नेपाल मा गरतंत्रा हो थियो के नेपाली कॉंग्रेस का सभापते गिर्जाबावु ले न चाहनू भाई को भाई और उले जतिने प्रयास गरे को भाई तापनी नेपाल मा गरतंत्र स्तापित होना सकने थे न स्पाइनल कोड हो नेपाली राजनिती को नेपाली कॉंग्रेस नेपाली कॉंग्रेस का आरका सभापती सुषेल कोईरालाले नचाहे को भै यो सम्भिधान जो हाल लागूचा ते सम्भावता गष्णा नहीं हुने थे न सवाल यो हैना कि नेपाली कॉंग्रेस संसत मा कती सीड थे कती आजचन वा कती बली उनीचन सवाल यो हो कि कुनेपनी बखत मा नेपाली कॉंग्रेस कहाने रोबियाको चा तेसले अर्थ राखता चाहा मा सम्जन चो त्यो काल जब मा साने थे जब अप्पुल्चोक मा आफनो भांजा को दुर्वजी को सानो रच्ची सो छिडी कोठामा बसने कीसुन जी 200 जिस्ते 23 बजी तीर हेने र जमल पाठी कारेले मा पुगने गढ़न उन्ते हो लणदे जान हुन्ते हुआ, वाको सात्मा मुश्किल ले 7-8 जाना मांचे हुन्ते, तर त्यो जमाना मा पनी कॉंग्रेस ले क्ये बनी हुआ, पनी उच्छुकता आम्मानिस, राजदर्वार रो काटमांडु इस्तित दुतावासर मा ब्यापक ने हुने गरत थेुआ, कॉंग जो सांग, चसका सभावति सांग, एती थोरे मांचे एड़ चन, कारेवाग सभावति दे, इसको एत्रो महत्तो कीना, मा चका परदे, कालंतर मा जबामा पतरकाड़ितामा प्रवेश गरे, धेरे किसिम का राजनेतिक तुफान उतार चड़ाब देखे, रबिस्तारे बुज इंपोर्टेंस अफ स्पाइनल कार्ड, कांग्रेस राजनेति पार्टी मात्रवाईना, संसकार पनियो, इजो आजका कांग्रेसी अरू, कॉमनिस जस्ते देखिने, वा उनियारू जस्ते बोलने, मीडिया बाजिक गरने, लेखने, लेखाउने, खानपिन गरना थाले पचि मुलत कांग्रेस को संसकार पनि फरकोन थाले को साज बुली, तथापी इसलिए आफनों पुरानों मुल्वो संसकार चाहें, पूरे छोड़ी सके को अवस्ता होई नाज, यो संसकार नेपाली कांग्रेस ले कती हच्छमा आगामी दिन हरूमा जोगाउना सक्षा, तेसे मां यो पाटी को भाविश्य निर्वर रहने चाहें, संगहर्ष, सैयम, सालिंता, निरंतरता नेपाली कांग्रेस को आधार हो, अईले कांग्रेस मा जोन आंतरिक प्रतिसपर्दा देखिये को चाहें, यो कुने नया नवीन आविसकार निश्चेत रूपले होई ना, पहला पन प्रतिको अंतरपाटी संगहर्ष, तुनला आत्मा कृपले सालिंता पुर्वकोनी गरता थियो, ती दिन हरुमा पाटी का, अपने पाटी का नेता हरू रो साथियरू विरुद्ध जायज रो नाजायज मानमर्दन गर्न गराउन सिपाई हरू खटाईन न थिये, जो सरी खटाईन चन, वह खटाईन दे, उन्हों ता आजको दिम्मा एक प्रकारले बनने हो बने, कॉंग्रेस रो एमाले बीच खासी फरक छाई न, ये निकुनी तड़कार फरक छा बने, संसकार को अईतिहासिकता को फरक मात्र हो, कॉंग्रेस बाट येसको पुरानों संसकार जि की दिनी हो बने, तेस पची नेपाली कॉंग्रेस नेपाल को टिपिकल कमनिस्ट पार्टी बन जा, नेपाल को टिपिकल कमनिस्ट पार्टी बनना ले, लामो थुतुनों सानो हात, थुतुनों जती लामो भय पनी, तेसले अर्थहीन ठुला कुरा जती गरे पनी, काम खासे क त्यसको तुला नामा. टिपिकल कॉम्मिनिस्ट पार्टी भन्नाले केस्टो पार्टी जसको बोली रर कर्म मा कुनली तादम मेंता छैना अथ्पा तादम मेंता ज्यादा ही नियून छा पस्वुन निय प्रायाचा. के तम अले ठाचा ये प्रसंग बस. Communist Party और ले शिक्षा मंत्रा ले चलाया को जड़ने 15 बरसा उन धाली शेग्यो 15 बरसा दिन ले पच्छिला बरसार मा चलाया ओला 15 बरसा नेपाल को शिक्षा कोई स्तर क्ये चा नेपाल को शिक्षा जीवन मा कती काम लाख सा बनने कुरा बाया हात्मा certificate लीनी बित्तिकै, दाया हात्मा मरुभुमी को ticket लीन लागेका लाइन अरुबड़ा आफे स्पस्टाउंचा। नेपाल को Communist Party और को सक्तित्यसको असंभव भासन बाजी दावपेश र भूल भूलाई अरुबड़ा निस्रितुंचा। आफना दोधारे दावपेश र भूल भूलाई अरलाई Communist अरुले रणनेती बन्दाई थोई पकाली करने प्रयास करचन। उन्हेरु बन्दाई थोई रणनेती के उड़े स्ट्राडेचिक कुराओ आमरो भासन बाजी आमरो लफा बाजी आमरो अंतरवारता बाजी आमरो मीडिया बाजी रणनेती कुराओ अपो बाद बह對對 नेपाल का कौमणिस्थ हरको तिलानामा कांग्रेशी हरको कुराओ पत्याओ ले कथी सजीलो पहले पनी हुंतियों कांग्रेशी हर अरुमान नजर ए सर मी सानी हट मा भाएपनी बाकी चा। सुट बल्दा Communist बन्दा। अली धेरे लजांचनं Congress रुआ। तरक पछिलो वर्ष अरुमा भणे Congress रो Communist नेता कैरे करता हरु बीज को फरकड़ देगे कोईकोछ। अफुलै Congress र अफुलै Communist रो Communist बनने बीजको अंतरपनी कड़देगे कोछ। तुई मूल कारण चान, पहलो कारण वईश्यूक को आगमन हो, वईश्यूक को प्रभाप ठूलोचा, मैं ले पठक-ठक बंदे आयकोची। यसले दुभेडा ही सोपेरली आयकोची। यले सारा संसारली आयकोची। अब क्ये नेपाल का कांग्रेश को प्रभाप ठूलोचा, पहलो कारण वईश्यूक को आगमन हो, दोसरो कारण नया नेपाल का कांग्रेश हो पनी बाठा रवाचाल है काछन। नया नेपाल सब्दको मार्केट डिमांड ले गरदा, उन्यारू बाठार बाचाल है काहून। वहा कांग्रेश को पुरानों संसकार ट्यागे काहून। यशी भन्न सकीन। यहवडा सब्द पचिला केई समय मा, पचिला केई मैना बर्ष मा, बजार मा व्यापक प्रचलन मा आयको छा पुस्तांतरन मा सोद्न चाहांचु के बने कोई हो पुस्तांतरन बने को के हो इस्तो कुनी सब्द कोस्मा छा अंग्रेजी बाट खजदाली सजिलोंचा किना मने सब्द को द्रिष्टिकोडले अंग्रेजी भासा ज्यादै धनी चा अंग्रेजी धनी एसकाराणचा किना मने भासेक पवित्रतामा भासेक सत्यत्तुमा अंग्रेजी भासाले रतिभर विश्वास गरताईना अन्ने भाषा बाटा सब्द आयाद गरन अंगरेजी ले कुणे परहेज गर देढा, कुणे संकोच मान देढा, कुणे लाज लपेट राख देढा वेश्वाक मनलाई, भाषेक वेश्वाक मनलाई बनो, ंगरेजी भाषाले न Florenetic पुस्तांतर अनलाई अंग्रेजी भासामा के बाँचा ना। मसंग बाईको नेपाली भासा को सब्द कोसमा पनी पुस्तांतर अन सब्द बेटमना सजीलो चाहिना। मले लाग चाहिना पुस्तांतरान सब्द ले पुस्ताहरु बीचको अंतरलाई जनाुद चाहिना। तर नेपाली राजनीतिर नेपाली मीडिया बजार मां पच्छिला केही बर्ष देखी यो सब्दको परिवासा येसरी गरिये को चाहिना। मा छके परेगोचू, के राजनेतिक अर्थमा पुस्तान्तरण भन्नाले, फगत उमेर का हिसाबले, मांचेले नेत्युत्तमा जानापाउने स्वाधिकारले जनाऊचा? के पुस्तान्तरण भन्नाले, कम उमेर वाला हरु आये, अब बड़ी उमेर वाला हरले अनिवारिय अवकासलीनु पर्चा भन्ने जनाऊचा? यदि कम उमेर नहीं नेत्युत्तो को आधार हो भने, तो कम उमेर भने को कती हो? कती? मानियो, कॉंग्रेस मा अईले कुणही 40 बर्ष को मांचे नेता भायोरे। तेसो भाय, 41 बर्ष माथी का कॉंग्रेस मा लागे का सबई शाना ठुला नेता, अब कईले नेत्रुत्त मा आउने चाहिनन मन्ने ग्यारेंटी बनेगो हो त्यो? ओबामा क्वती बर्ष का थिये जबाउनी राष्ट बती भाय, और बाइडेन क्वती बर्ष का चन जबाउनी राष्ट बती भाय, राजीव गांधी क्वती बर्ष का थिये जबाउनी परदान मंत्री भाय, और अईले मोधी क्वती बर्ष को उमेर मा परदान मंत्री भाय, पुस्तान्तरण को गुर्खे फर्मुला गुर्खे मीडिया फर्मुला अनुसार तो पुस्तान्तरण को घड़ी ओवामा बाट बाइडेन समा आई पुगदा वा राजीब गांदी बाट मोधी समा आउदा के उल्टु घुमे को अमेरिका रा भारत को राजनिती मा पुस्तान्तरण भाय को हो हाँ चंगे तेस्त काम चरा नेपाली बजार मा चलाईएको राजनिती मा पुस्तान्तरण एक अर्थहीन सब्द हो यो सब्दको नेपाली मीडिया रो बोधिक जगतमा भाय को परिवासाले हमरो आधारवोथ समझको दिवालिया पन भाय के पनी देखाऊ देन मिनेंद्र रिजालले चुनती पुर्ण भासामा भने का चान कोट राजनिती मा पुस्तान्तरण राश्तन्तरमा मात्र होंच अनकोट मिनेंद्र रिजाल को भनायमा सानु थपो राश्तन्तर भाय के अन्नी कुराहरमा पनी पुस्तान्तरण होंच जस्तो big business house मा पनी पुस्तान्तरण सम्भवच मीडिया चलावनी बिग बिजनेस हाउस मा पनी पुस्ता अंतरान हुँचा यहोटा मीडिया सेट यहोडा मीडिया साव पची उसको छोरो वा उसको छोरीले गद्धी समाल ची साथ्योकुरा कोट अनकोट दलाल पुजीपती भनेर आरोपीत हरुले चलावनी ठुला संचार माध्यमरुमा बर्सों देखी लेखतेयाय का महान प्रगतिशी लेखा करू वा संपाद खरूलाई आजसम्म था नवभैकवनी होना सक्ष करेली का हमी आफनों आंको जुम्रा देखने चाहां देनू चाहाय हमी जद्धी सुके प्रगतिशील्वा उदार कीनना हो मुल्बुच वात्ति वो मा फेरी दोराउन चाहां चू जो कुरा महीले बर्खाराई बने मा जाना जान दोराउन देचू के राजनेतिक अर्थमा पुस्तांतरण बन्नाले फगत उमेर का हिसाबले मांचेले नेत्रुत्तुमा जान पाउने स्वाधिकार ले जनोंचा के पुस्तांतरण बन्नाले कम उमेर वालाहरू आये अब बड़ी उमेर वालाहरले अनिवारी आवकासलीनु परचा बननी कुराले जनोंचा यदि कम उमेर नेत्रुत्तुको आधार हो बनी तियो कम उमेर बनने को कादियो याता हाउस मा 25 वर्ष का बनी वहलान। मानिने कोग्रेस मा उएले 40 वर्ष को मानचे नेता भाय उरी। ते सुभाई 41 वर्ष माथी का सबै कईले नेत्रुत्तुमा आउने चाहिनेन मनने गयारेंची हो। यो लाइन मा जाना जाने दोरा हों देचु। तब यरू बर्ष हों देखी जुन जूर्ड सुन्दे होनुँच त्यसकारण ले गर्दखी रे स्वत्त्य को पुनरोग्ती एक दी चोटी वहलाले कुनी आई अपरहात हुन। वहामा कती बर्ष का थिये रास्टपती होंदा। राजीव गांधी कती बर्ष मा प्रदान मंत्री भाए रो ऐलीका प्रदान मंत्री मोधी कती बर्ष मा प्रदान मंत्री भाए। केती देशर मा प्रतिगामी पुस्तांतरण भयको वा अंटीकलोकवाइज पुस्तांतरण भयको वा गडी को स्योल्ट भूमेको नेपाल मा ल्यावनो खोजियेको पुस्तान तरण को अदभूत परिभासा भनो वा पुस्तान तरण को चटके परिभासा ये अईठ्यासिक तत्तो अर्षांग मेल खांचा मले लाग देने मेल खांच अब योटा कुरा ध्यांदेर सुन्नोस राजनितीमा कसेले चाहादईमा पुस्तान तरण हो देन हो राजनितीमा नेत्तुर्तो परिवर्तन अनिवारे हुँच राजनितीमा आवदेक नेत्तुर्तो परिवर्तन अनिवारे हुँच कथेत पुस्तान तरण हो हीन नेत्तुर्त परिवर्तन कईले वैधानिक तरिकाले हुँचा, कईले बलपूर्पक हुँचा, कईले स्वडेंदर पूर्पक हुँचा रा कईले कई स्वैच्छाले बालवाल नेताले नया नेत्तुर्तुको आगमन का लागी बाटो निर्मान गरी दिन्छा ये मले भायवानेर, तेस कारण पनी नेत्रुत परिवर्थन हुँँच, तर पुस्तांतरण नामक काल्पनिक भिक्षा पात्रमा नेत्रुत परिवर्थन को दान प्राप्तगर्न संभव दैने, मुपनी जहांचो नेत्रुत परिवर्थन होँच, तर त्यो काम नेपाली कंग्रेस को कुणी पनी सांसद लाई संसदे दलको नेता मा दाविगर्नी पुरा-पुरा अधिकार चा। साहे तेसको उमेर जट्ची सुकाई थोरे वा धेरे किने नहोस। गगन ठापा जस्तो पपुलर योग्य सांसद ले संसदे दलको नेता को पदमा दाविगर्नी तेसमा कसेले पनी अन्येता सोचनो दैना। तेसमा वहांको स्वाधिकार हो। मत अज गगन ठापा को चाहनार प्रयास को स्वागत गर्चू। खुला हेर देले। मेल तेल लगाथार बंदे आयको चू मामाला नेतुर तुमा देखना चाहन चू। तर गगन ठापार हालका निमती उहांका कॉम्रेड इन आम्स विश्चूपरकास ले हामी आयाउं। अब बाकी सबैले पुस्तान तरणको नाम्मा सीठ खाली गर्नू पर्चू। पन्ने भावार्थको उनिलेटरल एक तरफी कोशणा गर्नू, मीडियामा जती सुके उत्तेजक्र आकर्शक देखे पनी यथार्तमा तेसको कार्यान गर्नू सहच चाहिन। भाहे ते उन्तियो तर सहच चाहिन। नेबाली कोंग्रेस पाचीमा परम्परा का जरारू अजे तेती कमजोर भैसके का चाहिन। अवे यो परम्परा सब्धलाई कसेले रूडिबादी ठाननी आचे छाप मुर्खता चाहिन न गर्नू वला, यो आचे छाप बननाले विक्रित आलोचनात्मक चैइत, आचे आचे बन्जूमतेले शट्फममा तेसको मुर्खता चाहिन न गर्नू वला परम्पराका जरा आरू नेपाली कॉंग्रेस मा कमजोर भायको दिन यो पाड़ी तेस्तो रहनी चाहिने जस्तो रहन देया आयाको चुनाओ को बेला सबेले लामला मट्टीका लगायाको धर्मनेट पेक्षे पाड़ी परम्पराका जरालाई चुनूती दिन तेती सजीलो चाहिना नेपाली राजनीती मा स्थाइतोर संसकार को स्पाइनल कॉर्ड भाची न सक्षानाओ जुन स्पाइनल कॉर्ड को प्रतिनेत्तो तो आज सम्मा नेपाली कॉंग्रेस माटीले गर देया कोचु अब आफु पछी नेपाली कॉंग्रेस को भाविन नेत्र तो कसको आत्मा दिने तरफ गंभीरता प्रवक सोचन थालनो परचा काम गरन थालनो परचा आजको बली नेत्यो काम गरनो परचा भनेको आई ना तर तेसको शुरुवात गरने धिला गरनो उदाई ना योकुर आम मैले मीडियामा आज भनेको भायता पनी पटक पटक सेरबादुर जी सामू सीधा र कठोर भासामा आधर पुरवक राखे कुचु आजको दिन्मा संसदिय दल्मा सेरबादुर द्योवालाई हराऊना मत जुटाऊना सजिलो चाहिना वहां कॉंग्रेस पाठी वित्र वहां समग्र नेपाली राजनितिमा कहले पनी तेती कमजोर ना उनूंत्यो ना आजको दिन्मा उनूंचा जती एक तपकाले सुन्योजित रूपमा प्रचार गर्थयो रा गर्दाइचा He was never that weak and he is never that weak as people propagated राजको दिन्मा पनी तेती कमजोर हुनूंत्यो ना एक ठाका भनियो सेर बाहदुर द्योवाले कॉंग्रेस पाठी को महाधिवेशन ने गराऊना उनले गराए तेस्पची बनियो उनी पाठी सभापतिको निर्वाचन मा उनको पत्ता साफ उनी चा तर निर्वाचन परणामले तेव प्रचार ले पनी सायमा पारी दियो ही जो समा बनी देए थेो दुई जाना महा मंत्री हरुले आगामी प्रधान मंत्री उनी गोष्णा गरी सके अब देववाले कुर्शी सवड़ेर टाप दिनु परचा तिस्तबिन देखी देन यथारता आज हेर दाखेरी इस्तिति आरके देखी देएचा सबेले थाचा देववा कुनी सर्वकुन संपन्न महान नेता होई नन न उनी मर्यादा पुरुस इमांदार भगवान श्री राम नहीं न उनी लच्छेदार भाषण गरना सक्षन न मीडिया मैनेज गरना सक्षन न न नेपाल को कुने मूलधार मीडियामा उनको कुने सफ्ट्वेर रवा हाडवेर लगानी नहीं चा भुझनुम आये न तर एक पटक हैई न दू पटक हैई न तीन पटक हैई न चार पटक हैई न पाज पटक हैई न मतल बीर्शिबिंच आगेए 6 पटक होगी 7 पटक जनताले उनेलाई जीतारे पठाय काच अब क्वेर प्रसाथ कोर्याला का आधर्श शिश्य हुंधया बिजन का पठब्रिक्षे हुन देववा, शेर बहादुर देववा को मुल्यांकन गरना अगी, आमेले गिर्जा प्रसात को इर्याला को मुल्यांकन गरना शकना परछा, नत्र कुरा को चूर बुजिन्ना। तेसेले शेर बहादुर देववालाई मीडियामा वा सोश्याल मीडियामा अरवन जती सजीलो छा, मत पेठीका मा पराजित गरना, तेतीके दुरलव छा, हामेले अपनायको राजनेतिक प्रणाली इस्तहिनी छा, तर कुसेले अरवन शक्दाईना मन्देमा शेर बादुर देववाले सत्ता मौमा टासी रहनू परदाईना, वीगन ली प्लैसेस, हामी अफ़ापना काम जड़ार जाना सक्चों नी, वहाले आफुबची कॉंग्रेस नेत्रत समालने साथी अरले अगाड़ी लहुने प्रक्रियाको सुर्वात गरन चरूरी छा, सबैले अत्यनत गईरो संग भुजण परने कुराक्ये छा वने, आजको राजनिती, आज नेपाली कॉंग्रेस संस्दिये दलको नेताको हुन्चा ववाको हुदैना बन्ने सवाल मा मात्र सीमित छाई न, आजको मूल सवाल यह हो कि सभापती सेर बहादुर द्यववा पची आगामी दिन को जटिल राश्टिर अंतराश्टि परिश्थितिमा नेपाली कॉंग्रेस को नेत्रुत्त को बागडोर कसली समालने चो, यह सवाल यक्षे हो, इस सवाल हरू राजनिती सास्त्र का किताब मा मुदैन वयको फगत मीडिया वाजी बाट उचालियेको कथित पुस्तांतरन बन्ने, सब्द विद्र मातराई खोजों मने, हमी समस्यामा पर्चां किन मने, हमले उत्तर पाउंदने, किन मने उत्तर देरी गईरोल लुके कोचा, क्ये सेर्वादर देवबापची को नेत्रुत एकई पठाग गगन ठापा को आत्मात जाना सक्षा, कि नेपाल मा हाल लागू, राजनेतिक प्रणाली, निर्वाचन प्रणाली, नेपाल को सामाजिक ब्यवस्ता, कॉंग्रेस को परंपरा, राष्टी, अंतराष्टी, परिस्तितेरू, समगर संसत को अंग गडित, समग्र संसत को वर्तमान अंक कड़ित क्ये इस सबै कुराप्रती आखा चिमली न सकीन चा एक मंत लाग्चा मा आखा चिमलू तर मा आखा तेती सजील संग चिमली न सकतीन हारदिक चाहना कुछ तरबाटा मातर वन्ने ववनी मपनी चाहन चुके गगन थापा ततकाल बलीने प्रधान मंतरी बनो और को दो कुरे छाड़ू मैले नया पुस्तका साथेरू आपना संतान हरलाई गगन ची संग परिचे कराऊंदा हमेशा भावी प्रधान मंतरी बने रचिनायको धेरे बर्शबाए मेरो उतकट चाहना एक्ठाम माचा तर माला यो बोध पनी चाह कि हमेले जुन संबिधान बनायका चाहूं जुन निर्वाचन प्रडाली अपनायका चाहूं तेसमा प्रधान मंतरी वा संसदिय दल को नेता हुने योटा पट्यार लाग दोर अनिवारे दूरी चा यो तथनी हाल संबिधान को चारित्रिक विशेष्था हो कोई न हमिले देरे अतारोचा, हमिले देरे आतूरीचा, हमिले देरे चटारोचा वने हमिले प्रत्यक्ष निर्वाचित कारी-कारी को ब्यवस्ता संबिधान मा गरना पर गेंचा हमले तो बेवस्ता सम्मिधान में गरने सकनू परछ। त्यो प्रत्यक्ष निर्वाचित प्रणाली कदाचित ल्याईए होगनी नेपाली समाज र राजनीती को मिली जुली बसं, बाणी चुड़ी खाऊं, वन्नी अथारत संगा मेल खांचा अतिमात्र है नो, तिसो गोरेवनियो सम्मिधान का कईों प्रावधानरू, शंहीता संबधी प्रावधानरू नो अन्या कईऊं प्रावधानर शे ये मिल खांचा एग चटी सोचनो त्या नेपाणी जठिलता छा ! वजजनु मखाइन आ जीवन जटिलता को आरको ड्याम हो योकुने एकांगी हो है कुड़ा है ना लाइफ इस नोट लिनियार है मले बर्सों देखें मीडियारा बोद्धी करले पड़ाया जस्तो यो बहुँ आयमिक पिशे हो यह को योड़ा आयाम आरको आयाम संग मेल खांदाई ना त्याने रजटिलता हुँँचा जीवन टन्न दुछा खायरा गायाका दुछा को समस्यान नवायका बनो बोद्धिक पंडिजीले चापाको विचार प्रिस्टमा पुष्टान तरणको उबदेश्तिये जस्तो सरल रेखामा जीवन हिन दैना अब आउने दिन मा समाज लाई तेस्तो मीडिया वा बोदिक अरुका आवशक्ता पनी होनी साइना जसलाई उबदेश दिन वायक क्या पनी आउन देना What is the solution? यो आचे आचे गरेर मात्री गदेपुगी देना आचे आचे वनना ले बिक्रित आलोचनापमक्षेत को श्र्ट फर्म मंबंप्रेव करें आलोचनापमक्षेत योड़ा महान गुड़ हो तर आचे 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 इस्ते इस्ते हो अटेंजन सेगी अब तेौकाम महान जानलेओ गरेने शाखता परवीदी में वांटी गरताओआबंद को हरकोई मान्के पत्रकारऊ होनाश आचे पत्रकार को हो पत्रकार को है ने योबने मनने करेबयेश अब हरकोई मान्के आचे सब्सक्राइब दावी-गरना पाहंच दावी गर्दाइमा उंचा वावंदाइना यो बेगले कुराओ तर दावी गर्दाइमा पाउंचा तेसको निमते परिस्तिते तेरू निर्माण वहीश हो के अरकोई उड़ा समाशे आयले केचा वहने कि जीवनलाई सब्दकोस मा नाउन संग्या वनेर परिवासित करियोगोचुन। जीवन नाउन हो वनेर तर यथार तमार विश्यच करिकन वहीश्ययोग मा जीवन वर्ब हो जीवन क्रिया हो। मुझनुवाईना अनि जीवन उपदेश मांत्र हो हीना संस्कार पन्यों। राजनेतिक पाटियरू उत्तेजग भास्राण बाजीवाड मात्र चल दाइनां राजनेतिक नेतारू। जटिल सम्झाउता हरू बाटपनी संचाली तुन्चनूनेरू। मलाई थाचा नेपाली कॉंग्रेस संसद्य दल नेताको निर्वाचन मा भूठ हालना। संसद्य दल लएक क्षेल के सिखाऊनू पर दाइना। त्यस्ति लाटप कहा हुन चन्धरू। मीडियर विचार बदी गर लेता जने सिखाऊनू पर दाइना। किना मने हाल संसद्य बायका मद्धे कईयों लेता आफे मीडिया चलाउंचन। उनका आफने मीडिया चन। कईयोंका आफने मीडिया चन। और कईयों चाई मीडिया ले चलाउना जानता चन। बुझनिमाई ना। तो इटे आत्मनलड़ चो महारको। तेसेले उन्हों ले सिखाई राखनो परदे ना। तर एसबीच एक महत्तपूर्ण बिंदुको रूपमा नेपाली राजनीतीमा कॉंग्रस नेता सेखर कोईराला देखा परेका चन। उनले बनी संसदीय दलको नेता को चुनावमा उमेद्वारी दिनीकुरा जानकारी मायाको चुर। संभावनांको कुर। मलाई लाक्सा की उनको उमेद्वारी को दिर्गकालीन रूपले अर्थ रहने चुर। शेखर कोईराला बिगत महादिवेशन मा सेर बहादूर देववासंग निर्वाचन लड़े का थे सवभापती पत्मा, गगन थापा उनके टीम मा थे, एस अर्थ मा, के महीन अगाडिसमा, एस अर्थ मा सेखर कोईराला गगन थापा का नेता पनियों। जसले कॉंग्रेस फित्र अर्को खेमा मा रहेका अर्लाई, तेती देरी असाइशन व्यवार गर देनेर, कतिवे अवस्तामा उदार ता पुर्वक संब्रक्षान करेको रेकोर्ड बनीचा। तो वेली उखरा बिर्शीन हो देना कि शेर्वादुर देववाको प्रजातांतरी कॉंग्रेस लाई, गिर्जा प्रसाथ को रालाले उज अर्था नन देखाया गवाए, कॉंग्रेस एकी करण संब्थियेना। इथी आशकोर्ण पाटोमा। दो स्थिती देखियेता पनी, बेवारीक रा गड़िती रूपले त्यो समभब देखिदेना। नेपाल को संब्थानिक समर्चना, कॉंग्रेस पाट्टी को समर्चना, इसको इथियास, इसको मनस्थिती। इसको परंपरा हरले यहानेरा जटिलता पैदा गरशन। यह कुना राजनितीमा मात रहने जीवन का अनेक छत्र अर्मन लागवुँँज। जस्तो एक्ताक माले लागने गर देखियो कि पेशागत काबिलेत मा माँ बंदा क्यों गुना अयोग्य हरू। क्यों बर्चने कि यहात मीडियामा मालिक बनेर राजगरी राखे काचन। या संपादक बनेर राजगरी राखे काचन। मुँँचा इसको फुटपाथ मां चु, मले तेस्तो लाग दाथियो। तरह माँ लाखदें मते कहीं हो दाई नी। हमरो समाज को जस्तो सम्रचनाचा चेस्ते हुनी नहो। जस्तो मीडियाको साव हुँचा संपादक चेस्ते हुँचा। योकुरम बुजनमलाई धेरी समय लाग्यो। आज माँ चेरो सबी रविशकुमार रविशकुमार बनचन। रविशकुमार निसंदेह महान पत्रकार हुन। तरह जबा हमी रविशकुमार को कुरा गर्चन। हमीले डॉक्टर प्र्ने रोय रादिकार रोय को उधारतालाई बिर्शेव मने। हाँ, हामी कताई बने पुक्ताई न। खुला आकास दियेका थेर प्रने रोयले रविशकुमार लाई, तेसे ले तो उनी उड़न सके। वहीना मने संपादक लाई पीजरामा राखने सेट जी, साउजी अरको न भारत मा कमी चा न न नेपाल मा कमी चा। पछिला दिलमा जब डिजिटल क्रांती भायो, मीडिया को समरजना फेरियो, तब मेरो गुणासो कसे संग बाखी रहे न। मन लाई टेलिविजन इस्टेशन मा गहरे काम गरने, मन लाई घरे बड़े काम गरने। नेपाल को राजनिती मा जुन संभिधान चा, जुन इसको परिदी चा, तिसका के चारित्रिक विश्यस्ता भनो, या बादेता भनो, वा सिमित्ता भनो, वा संयम का सीमा हरू छन। हामी सबैले यो कुरारू बुजदा सजीले होंच। जाना-जानाई योटा सबाल फेरी ते रायर सोधन चान्चू, जाउनमाननो हला, पुस्तान तरणको नाम्मा बर्षों देखी जुटका पुलिंदावा अज्यानता को प्रतसन गरने। सुविधा समाजले सवेलाई देखोच, तेरे मीडियालाई देखोच, सत्यकुपन रुखती मलाई तीन पटक दिनी मौका समाजले प्रतान गरनेच, तेसेले मा फेरी तेही समाज, फेरी तेही सवाल दोराउंदेचू, समस्त समाज का गाड़ी। के राजनेतीक अर्थमा पुस्तांतरण भन्नाले फगत उमेर को हिसाबले मांचेलाई नतुर्त मा जाना पवने स्वाधिकार जनाऊच, के पुस्तांतरण भन्नाले कम उमेर वालारू आये अब बडी उमेर वालारले अनिवारे अउकास लिन्दू पर्षा बनने जनाऊच यदी कम उमेर नहीं नतुर्त करने आधार हो वने, तो कम उमेर वनेको कती वर्ष हो तेसको कट पोइंट के हो, कती वर्ष देखी कम उमेर शुरू उन्छ अनि मानी नियों, कॉंग्रेस माय लेकुने 40 बर्ष को मांचे नेता भगए वा 30 बर्ष को मांचे नेता भगए वने, तियों बन्दा माथी को उमेर मा रहेका, सबे जाना कोईले नेतर तुमा नावनी ठकवा गरेको हो, फकवा गरना चाहा को आमले, यही हो पुस्तांतरान भ को प्रतिगमन भयक हो, के पुस्तांतरान को घड़ी उल्टो घुमेक हो, के पुस्तांतरान को परिभासा तेही नही हो, तेसा ही ले। बढ़ता यो कुरा कुसलाई था ओला कि यो सवाल आगामी सरकार को गठन संग मात्र संबंदी चाहिना मुख्य सवाल नेपाली राजनीतिको मेरुदंड बने राज संब रहे को राजनीतिक पाठी को स्थीर्ता तेसको गांभी रेता रा संग्तुरन को सवाल पनियो यही सवाल को जवाब संगाई नेपाली कॉंग्रेस मा नेतुर्त परिवर्तन को प्रक्रिया को क्रमिक थालानी को सुर्वात पनी होनेशा सवापतिन सेर बाहतुर देवबाले तेव गर्णू पनी परनी शवाल तेव वहाँको अईतिहासिक दायति हो दर्शकरू आजला यहति ने चाने यो पड़कास को दोस्रो भाग प्रसारितो नेशा चसमा आगामी सरकार को गठन का संभाव नहरू बाटे चर्चा करी नेशा आजला यहति